Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 2। ओके, तो आइए हम लोग worksheet 2 में फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आ, कहता है P Q R S is a trapezium with P Q parallel R S, S R. Okay, कहता है if P equal to 30 degree, angle P equal to कितना है 30 degree, angle Q equal to कितना है 50 डिग्री। कहता है find the value of angle R and angle S. Okay, ये है। तो पहले हम लोग एक ट्रैपेजियम यहाँ पे स्केच कर लें, तुम लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आइए मैं एक ट्रैपेजियम यहाँ पे बनाता हूँ। तो ये ट्रैपेजियम का स्केच मैंने कर लिया है। ओके, ट्रैपेजियम क्या होता है आप लोग जानते होंगे, फिर भी मैं आपको बता दूँ कि ट्रैपेजियम एक वैसा क्वाड्रिलेटरल है जिसमें टू साइड्स पैरेलल होते हैं। ओके, पेयर हम यहाँ पे P Q, okay, P Q और ये जो आर एस है इसको हमने क्या किया पैरेलल, चूँकि यहाँ पे कह दिया है कि पी क्यू और एस आर जो है वो क्या है पैरेलल है। ओके, तो ये बना लिए। कहता है एंगल पी कितना है 30 डिग्री, तो एंगल पी को हमने यहाँ 30 डिग्री बना लिया और एंगल क्यू कहता है कि 50 डिग्री। ओके, तो हम ये अप्रॉक्स बना रहे हैं, ये हम मेजर करके नहीं बना रहे हैं, है ना, अप्रॉक्स ले रहे हैं कि ये 50 डिग्री के आसपास होगा। और इसे आपको मेजर करके लेने की आवश्यकता भी नहीं है, एक रफ स्केच आपको बनाना है। जब बन गया, आप कहता है कि एंगल आर और एंगल एस क्या है, तो ये हमारे पास एंगल आर है, हमारे पास एंगल एस है, इसका वैल्यू क्या होगा। ओके, तो अब देखिए हम कैसे निकालेंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे given that P Q parallel to A, P Q parallel किसका है S R, P Q parallel to S R. Okay, लिखेंगे। तो इसका मतलब ये क्या हुआ, जब ये पैरेलल हो गया तो ये मेरा एक ट्रांसवर्सल लाइन की तरह काम करेगा। तो ये मेरा जो पी है और ये मेरा एस है, ये क्या हो गया इंटीरियर एंगल्स हो गए। तो इंटीरियर एंगल्स जब होगी तो इसका सम कितना होगा 180 होगा। तो हमको पी का वैल्यू पता है, हम यहाँ पे लिखेंगे 30 डिग्री और एस का वैल्यू पता नहीं है, एस को एज इट इज़ रख देंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे 180। देयरफॉर हम लिखेंगे S equal to, angle S equal to 180 degree minus 30 degree. अब बताइए आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे 150 डिग्री, आपका पहला आंसर आ गया। ओके, अब आपको सेकंड आंसर चाहिए, तो सेकंड आंसर ये हमारे पास है आर चाहिए। ओके, आर का वैल्यू, तो फिर हम सेम लिखेंगे, है ना, R plus Q equal to कितना 180 डिग्री इंटीरियर एंगल। तो हमने यहाँ लिखा angle Q plus angle R equal to 180 degree. Okay, और एंगल क्यू का वैल्यू 50 डिग्री है, एंगल आर हमको पता नहीं है, रहने दीजिए। ओके, अगला स्टेप में हमको वो भी मिल जाएगा। तो एंगल आर हमको मिल जाता है 180 डिग्री माइनस 50 डिग्री। अब बताइए आपको क्या मिल गया यहाँ से, 180 डिग्री में आप 50 डिग्री माइनस कर लिए तो आपको मिल जाता है 130 डिग्री। ओके, तो इस तरह से आपको एंगल आर भी मिल गया और आपको एंगल एस भी मिल गया, जो कि आपको निकालने के लिए बोला गया था।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकेंड हमारे पास है, कहता है A B C D is a quadrilateral with angle A equal to 80 degree, angle B equal to 40 degree, angle C equal to 140 and angle D equal to 100 degree. कहता है is A B C D a trapezium और सेकेंड में is A B C D a parallelogram. क्या है ये, ट्रैपीजियम है या पैरेललोग्राम है? ओके, आइए हम चेक करते हैं कि ये क्या होगा। तो इसके लिए हमको ना बनाना पड़ेगा, यहाँ पे एक रफ स्केच बनाना पड़ेगा। आइए तो अभी देखिए ना, हम रफ स्केच बना लिए हैं। अब हमको क्या बताना है कि ये ट्रैपीजियम है कि पैरेललोग्राम है। तो आप देखिए, यहाँ ध्यान दीजिए, अगर ये ट्रैपीजियम होगा तो इसमें पैरेलल साइड्स होंगे। तो ये देखिए डी सी और ये ए बी पैरेलल होगा तभी ये ट्रैपीजियम हो जाएगा। ओके, तो अभी हम चेक करते हैं। तो अगर पैरेलल साइड होंगे तो इसका जो इंटीरियर एंगल होगा उसका सम 180 होना चाहिए, 180। तो आप देखिए 80 प्लस एंगल ए और एंगल डी को ऐड कीजिए, कितना आ रहा है, 180 आ रहा है। तो इसका मतलब ये आपका पैरेलल हो गया। ओके, अब हम चेक करेंगे क्या ए डी और बी सी पैरेलल है क्या, तो हम ऐड करेंगे। यहाँ देखिए 180, आ, ये देखिए हमारे पास एंगल ए और एंगल बी दोनों को ऐड कर लीजिए तो आपको क्या मिल जाता है, 120। तो 120 मतलब इसका अर्थ ये हो रहा है कि ए डी और बी सी आपका पैरेलल नहीं है। तो यहाँ पे हमारे पास केवल एक ही पेयर जो है वो हमारा पैरेलल है, दूसरा पेयर पैरेलल नहीं है। तो इससे क्या पता चला कि ये ट्रैपीजियम है, हाँ पैरेललोग्राम नहीं है। हम कैसे लिखेंगे, आइए हम लिखते हैं यहाँ पर। तो हम लोग यहाँ लिखेंगे here sum of interior angles. Okay, तो इंटीरियर एंगल्स मैंने लिया है ए और डी, ये है ए और ये डी, इसका सम निकाला कितना आ गया 180। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए बी और डी सी हमारा पैरेलल है। हमने क्या लिखा, therefore A B parallel D C. Okay, next हम देखते हैं सेकेंड स्टेप जो कि मैंने लिया है ए और बी को। ओके, तो angle A plus angle B कितना हो रहा है, देखिए ये हो रहा है 180 डिग्री। इसका मतलब ये 180 के इक्वल नहीं हो रहा है। तो हम क्या लिखेंगे, therefore A D is not parallel to B C. ये जो ए डी है वो बी सी के पैरेलल नहीं है। तो इसका मतलब क्या हमारा कंक्लूजन निकलेगा, A B C D is a trapezium, ये पैरेललोग्राम नहीं है। क्यों, अगर पैरेललोग्राम होता तो अपोजिट साइड्स पैरेलल होते, लेकिन यहाँ पे एक हमको पेयर दिख रहा है जो पैरेलल है, दूसरा पेयर पैरेलल नहीं है। तो इससे ये प्रूफ हो गया कि ये जो अपना क्वाड्रिलेटरल है वो कैसा है, ट्रैपीजियम है। Okay, next question number third है, बहुत ही इजी। कहता है one of the angles of a parallelogram is 75 degree. Okay, एक एंगल दिया है 75 डिग्री। कहता है find the measures of the remaining angles of the parallelogram. तो आइए मैं यहाँ पे स्केच बनाता हूँ पैरेललोग्राम का, तो हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने स्केच बना लिया। आप देखिए ये ए बी सी डी मैंने एक पैरेललोग्राम ड्रॉ किया है। तो अभी आप देखिए एंगल ए को मैंने क्या मान लिया ना, 75 डिग्री। तो हम लिखेंगे let A B C D is a parallelogram, uh, in which angle A equal to 75 degree, uh, to find all the angles. तो हम लोग ऑल एंगल्स निकालेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे एंगल ए और ये एंगल बी है ना, इंटीरियर एंगल से ऐड होकर के कितना आ जाएगा 180। तो हम क्या लिखेंगे, नाउ, है ना, नाउ हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर A D parallel B C. आप लिखिएगा यहाँ पर क्या, ए डी या तो फिर डी ए लिखिए, है ना, डी ए पैरेलल किसका, सी बी का। ओके, ऐसा होगा। जब पैरेलल होगा तो क्या हो जाएगा ना, angle A angle A plus angle B equal to हो जाएगा हमारे पास 180 डिग्री। ओके, तो अब देखिए एंगल ये हमको दिया हुआ है 75, तो एंगल बी हम निकाल सकते हैं बड़े ही आराम से। कैसे निकलेगा तो आप देख लीजिए, एंगल बी हमारे पास आ जाता है 180 डिग्री माइनस 75 डिग्री। तो आप बता दीजिए ये कितना आ गया हमारे पास, 105 डिग्री। ओके, एंगल बी निकल गया। अब देखिए ऑपोजिट एंगल्स जो होते हैं पैरेललोग्राम के वो इक्वल होते हैं, तो एंगल ए और एंगल सी आपका इक्वल होगा, और साथ ही एंगल बी जब हमारा निकल गया है 105, तो एंगल डी भी आपका कितना हो जाएगा 105। ओके, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, तो हम लोग लिखेंगे वी नो that, हाँ, opposite angles of a parallelogram are equals, equal होते हैं। ओके, तो आर इक्वल होते हैं। तो अभी आप देखिए एंगल सी, एंगल सी ये किसके इक्वल हो गया, एंगल सी मेरा ए के इक्वल हो गया, तो एंगल सी इक्वल टू कितना हो गया ये, दैट इज 75 डिग्री। और दूसरा हमारे पास है एंगल बी, तो एंगल बी किसके इक्वल होगा, एंगल डी के। तो हम लोग क्या लिखेंगे, angle D equal to angle B, that is 105 degree. Okay, तो इस तरह से सारे एंगल्स हमारे निकल जाते हैं किसके, आप पैरेललोग्राम के। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन कहता है, आ, two adjacent angles, okay, adjacent angles of a parallelogram are in the ratio one is to five. Okay, ये रेशियो दिया है। कहता है find all the angles of the parallelogram. तो एडजेसेंट एंगल्स क्या होते हैं ये हम लोग जान लें। एडजेसेंट एंगल का मतलब हुआ एक एंगल को आप लीजिए और जस्ट उसके बगल में जो एंगल है वो कहलाता है हमारा एडजेसेंट एंगल्स। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या किया ना, एडजेसेंट एंगल का रेशियो दे दिया है। तो मैंने मान लिया है let P I N K is a parallelogram. Okay, तो इसमें से पी को मैंने मान लिया एक्स, तो इसका रेशियो दिया हुआ है वन इज टू फाइव, तो मेरा आई क्या हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा। ओके, रेशियो निकल गया। तो अभी देखिए हमारा जो एडजेसेंट एंगल है उसका सम क्या हो जाएगा। ओके, तो हम लोग जानते हैं, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे now angle P plus angle I equal to कितना, 180 डिग्री। ओके, अब देखिए हमारे पास क्या हो जाएगा, एंगल पी का वैल्यू कितना लिया हमने एक्स, और एंगल आई कितना हमारे पास फाइव एक्स। ओके, आप इसको ऐड कीजिए तो आपको यहाँ मिल जाता है six x equal to one eighty degree. तो देयरफॉर हमारे पास एक्स का वैल्यू क्या हो जाता है, एक्स का वैल्यू होता है 180 डिग्री डिवाइड बाय 6। ओके, तो ये हमको मिलता है 30 डिग्री। तो इसलिए देयरफॉर हम लिखेंगे therefore angle P, P equal to क्या है हमारे पास एक्स, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया 30 डिग्री निकल गया, एक्स पी निकल गया। एंड एंगल आई कितना हो जाएगा, तो एंगल आई हमारे पास है फाइव एक्स, तो five into, uh, thirty degree that is, that is, uh, one hundred and fifty degree. Okay, तो अब देखिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, चूँकि ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं तो देयरफॉर हम लोग लिखेंगे, आ, आल्सो, आल्सो लिख लिए, also angle N, angle N equal to angle P, क्यों, ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। ओके, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा ना 30 डिग्री। और एंड, एंड देखिए एंगल के किसके एंगल इक्वल होगा, एंगल आई का, और एंगल आई कितना हमारे पास 150 डिग्री। तो इस तरह से हमारे पास के निकल गया, एन निकल गया, आई निकल गया, पी निकल गया, तो ऑल द एंगल्स हमारे पास आ जाते हैं। ओके, समझ गए। चलिए लास्ट क्वेश्चन को बनाते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, उसके बाद वीडियो को करेंगे स्टॉप। ओके, तो कहता है an exterior angle, uh, of a parallelogram is 110 degree. Okay, तो find the angles of the parallelogram. तो हम क्या करेंगे ना, एक एक्सटीरियर एंगल मान लेते हैं। तो पहले तो हम यहाँ पे मान लिए हैं एक पैरेललोग्राम, है ना, और मैंने इसका नाम दे दिया है P L A Y, okay, play. तो ये एक्सटीरियर एंगल है, आप ध्यान दीजिए, एक्सटीरियर एंगल मतलब बाहर का एंगल, और ये कितना है 110 डिग्री। ओके, हमने यहाँ लिख दिया 110 डिग्री। अब हमको क्या करना है, सारे एंगल्स निकालने हैं, है ना, तो बहुत ही आसानी से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आइए हम यहाँ पे लिखेंगे तो हमने क्या किया, आ, लिखा यहाँ पे let P L A Y is a parallelogram in which one exterior angle is 110 degree. Okay, ले लिया है। अब देखिए नाउ हम लोग लिखेंगे, चूँकि ये एक स्ट्रेट लाइन बनेगा, आप देख लीजिए, तो स्ट्रेट लाइन बनेगा तो यहाँ पे दो एंगल्स बन रहे हैं। ओके, ये दोनों का सम आपका क्या हो जाएगा ना, 180 डिग्री लीनियर पेयर से। ओके, तो यहाँ पे लिखेंगे angle P plus 110 equal to 180 degree. क्या चीज़ से, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं लीनियर पेयर। ओके, चलिए तो अभी हमको P यहाँ से मिल जाएगा, एंगल P इक्वल टू कितना मिल गया, 180 माइनस 110, बता दीजिए ये हमको कितना मिल गया, 70 डिग्री। ओके, जब एंगल P मिल गया तो हमको एंगल L भी मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि इंटीरियर एंगल यानी एडजेसेंट एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री का। तो हम लोग लिखेंगे also, also angle P plus angle L equal to कितना, इक्वल टू 180 डिग्री। तो एंगल P का वैल्यू तो हमको पता है 70 डिग्री। ओके, और यहाँ पे एंगल L हमको निकालना है तो हमारा निकल जाएगा। तो एंगल L हमको कितना आ जाता है, 180 degree minus 70 degree, that is, that is ये हमको आ जाता है 110 डिग्री। ओके, ये समझ गए। तो अब देखिए हमारे पास L आ गया है 110 डिग्री। ओके, और यहाँ से हमको ये इक्वल हो जाएगा क्योंकि ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं। हम लिखेंगे अगेन, अगेन हम लोग लिख लेते हैं, आ, angle A, angle A equal to किस, किसके बराबर हो जाएगा, एंगल P का। कितना है ये हमारे पास, तो ये हमारे पास 70 डिग्री। क्यों? तो ये ऑपोजिट एंगल, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, है ना, opposite angle. Okay, opposite angles. फिर हमारे पास है यहाँ पे and angle Y, angle Y equal to हो जाएगा एंगल L, क्या चीज़ से, तो फिर से ऑपोजिट एंगल, तो ये कितना है हमारे पास 110। ओके, तो इस तरह से ना हमारे सारे क्वेश्चन यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 5 तक हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। सो नेक्स्ट वीडियो लेसन में हम लोग और भी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.